हाय फ्रेंड, अस्सलाम वालेकुम। के के किचन में आपका स्वागत है। तो आज हम बनाने जा रहे हैं shahi korma, shahi veg korma. ज़बरदस्त टेस्ट है इसका और खाने में भी लाजवाब है। तो बिना टाइम वेस्ट किए बनाना स्टार्ट करते हैं। यहाँ पर मैंने एक बाउल ली हूँ, उसके अंदर डालेंगे हम one teaspoon red chilli powder, quarter teaspoon हल्दी पाउडर, हाफ टी स्पून ज़ीरा पाउडर, वन टीस्पून धनिया पाउडर, टेस्ट के हिसाब से नमक लीजिएगा, और ये वन टीस्पून गरम मसाला पाउडर, कसूरी मेथी वन टीस्पून। और इसको एक पानी में डालकर इसका एक घोल बना के रख देंगे ताकि ये मसाले अच्छे से फूल जाएं। अब यहाँ पर कुछ मैंने लिए कुछ सब्जियाँ, एक कटोरी मैंने फ्लावर ली हूँ, आधी कटोरी हमने मक्के के दाने लिए हैं, एक कटोरी हमने शिमला मिर्ची, एक कटोरी गाजर और आधी कटोरी हमने मटर लिए हैं। यहाँ पर मैंने हंड्रेड ग्राम पनीर लिए हूँ और टू मीडियम साइज़ का प्याज और ये पोटैटो लिए हैं हमने। थोड़ा सा इसको पानी में भिगो के रखा है ताकि ये काले ना पड़े। तो एक पैन में हमें सबसे पहले प्याज लेना है। प्याज को हमें गोल्डन ब्राउन होने तक फ्राई कर लेना है। अब यहाँ पर डालेंगे हम दो हरी मिर्ची और वन फोर्थ कप काजू का टुकड़ा है ये। आप इसकी जगह अक्खा काजू भी ले सकते हैं, दस से पंद्रह लीजिएगा। अब इसको हम रोस्ट कर लेंगे दो मिनट तक और इसको ठंडा करके मिक्सी जार में डालेंगे। इसी के साथ में डालेंगे हम हंड्रेड ग्राम दही और इसका एक पेस्ट बना लेंगे। अब भाजियों का हम फ्राई कर लेते हैं। सबसे पहले मैंने फ्लावर डाली हूँ, उसको अच्छे से हम फ्राई करेंगे। इसी के साथ में डालेंगे हम पोटैटो और इसका कलर चेंज होने तक हम इसको फ्राई करना है। अब अब फ्लावर और बटाटा हमारा फ्राई हो चुका है। अब डालेंगे हम बाकी की सब्जियां। यहाँ पर डाले हमने गाजर, शिमला मिर्ची, ये हमने मक्के के कुछ दाने लिए, हाफ कटोरी, हाफ कटोरी हमने मटर लिया है। इसको अच्छे से हमें फ्राई कर लेना है। हमें कम से कम फिफ्टी टू सिक्सटी परसेंट सब्जियां हमारे कुक होने तक हमें फ्राई कर लेना है। अब यहाँ बघार के लिए कुछ खड़े मसाले लिए, एक जावित्री का टुकड़ा लिया है, एक दालचीनी का टुकड़ा, हमने पाँच से छः काली मिर्च लिए हैं, दो हरी इलायची, चार लवंग लिए हैं, एक चक्री फूल का हाफ टुकड़ा लिया है और एक बड़ी इलायची और दो तेज़ पत्ता। इसको हम हल्का भून लेंगे। अब उसी के साथ डालेंगे टू टीस्पून अदरक लहसुन का पेस्ट। अदरक लहसुन का कच्चापन निकलने तक हम इसको भूनना है, हमें इसको जलाना बिल्कुल भी नहीं है। अब डालेंगे जो हमने भिगो के रखा हुआ था सूखे मसाले, उसको डालकर हम भूनेंगे दो तीन मिनट तक।
तेल सेपरेट होने तक हमें इसको भुनना है। अब इसके बाद डालेंगे हमने जो पिसा हुआ प्याज, काजू और दही का पेस्ट, इसको डाल के भुनना है। अब ये मसाला डालने के बाद हम गैस की फ्लेम कम कर रखना है। अब इसका ढककर हम पाँच मिनट तक पकाएँगे। देख सकते हैं हमारे मसाले अच्छे से भून चुके हैं। अब इसी में डालेंगे हम सब्जियाँ। अच्छे से मिक्स कर लेंगे। अब यहाँ पर डालेंगे हम पनीर। हमने हंड्रेड ग्राम पनीर का इस्तेमाल किया है। अच्छे से मिक्स कर लेना है दो तीन मिनट तक। अब इसमें हम हाफ़ कप पानी ऐड करेंगे। जो मिक्सर में मैंने जो पीसा हुआ मसाला, उसी में मैंने पानी डालकर मिक्स करके इसमें मिला के डाले हैं। अब यहाँ पर डालेंगे हम एक सीक्रेट इंग्रेडिएंट। ये खवा है, ये 50 ग्राम है। इसके जगह आप क्रीम का भी इस्तेमाल कर सकते हैं। इससे हमारी ग्रेवी बहुत ही रिच और क्रीमी हो जाएँगी। बिल्कुल होटलों और रेस्टोरेंट जैसी टेस्ट आएगा इसमें। अब यहाँ पर डालेंगे हम टू टीस्पून बारीक कटा हुआ धनिया। इसको अच्छे से मिक्स करेंगे। इसको और हम दो से तीन मिनट तक पकाना है। अब यहाँ पर हमने एक पैन लिया है, इसमें डालेंगे घी, इसमें डालेंगे कुछ ड्राई फ्रूट्स, काजू लिया है मैंने और बादाम लिया है। इसको हल्का हम रोस्ट करेंगे और इसके ऊपर डालेंगे। देख सकते हैं खाने में बहुत ही ज़बरदस्त टेस्ट है इसका। आप एक बार ज़रूर ट्राई करें, इंशाल्लाह ये रेसिपी आपको ज़रूर पसंद आएगी। अगर रेसिपी पसंद आई तो लाइक ज़रूर करें, अगर चैनल पे न्यू है तो सब्सक्राइब करना ना भूलें। इसी के साथ मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़, दुआओं में याद रखिए।